दोस्तों, जूते बेचने वाले का बेटा ipl में बन गया करोड़पति, मैच में मचाया धमाल। तो ऐसे में क्या कुछ है पूरी खबर की जानकारी और कौन है ये खिलाड़ी, बताएंगे आपको इस खास रिपोर्ट में। लेकिन उससे पहले अगर आप भी हैं ipl के फैन तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, ipl 2022 की दो नई टीमें गुजरात और लखनऊ सुपर जायंट्स के बीच 28 मार्च को रोमांचक टक्कर देखने को मिली और इस मुकाबले के दौरान दो नए खिलाड़ियों ने भी अपने खेल का सबका ध्यान खींचा। ये खिलाड़ी गुजरात टाइटंस के Abhinav Manohar और लखनऊ सुपर जायंट्स के आयुष बडोनी है। बडोनी ने जहां मुश्किल समय में बैटिंग के लिए आकर डेब्यू मैच में अर्धशतक लगाया, तो वहीं गुजरात के Abhinav Manohar ने भी फिनिशर की भूमिका निभाई और अपनी टीम को जीत दिलाई। उन्होंने सात गेंदों में तीन चौकों की मदद से नाबाद पंद्रह रनों की शानदार पारी खेली और आखिरी ओवर में गुजरात टाइटंस को जीत के लिए केवल ग्यारह रनों की जरूरत थी। तब मनोहर ने आवेश खान की गेंदों पर लगातार दो चौके लगाकर मामला आसान कर दिया था। दबाव में उन्होंने जबरदस्त भरोसा दिखाया था।
दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले मैं आपको एक बहुत ही जबरदस्त ऐप के बारे में बता देता हूं जिससे आप घर बैठे पैसे कमा सकते हैं। ऐप का नाम है Gamezy। इस ऐप पर आप फैंटेसी क्रिकेट के साथ साथ रमी, पोकर और इजी गेम जैसे कि लूडो, कैरम खेलकर भी पैसे कमा सकते हैं और आप पाँच मिनट में पेटीएम या बैंक में डायरेक्ट ट्रांसफर भी कर सकते हैं। इस ऐप पर आप वेटिंग टाइम जीरो है, आपको तुरंत अपॉइंटमेंट भी मिल सकता है। साथ ही आपके पास है पाँच करोड़ रुपए जीतने का मौका। जी हाँ दोस्तों, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से डाउनलोड करिए और कमाइए करोड़ों रुपए।
था और ऐसा लग ही नहीं रहा था कि वह ipl जैसे बड़े टूर्नामेंट में पहला मैच अपना खेल रहे हैं। वहीं गुजरात टाइटंस के कप्तान हार्दिक पांड्या ने भी Abhinav Manohar को बैटिंग के लिए सहारा और मैच के बाद उन्होंने कहा कि भविष्य में सब लोग उनके बारे में काफ़ी सुनने वाले हैं। मनोहर के पास जिस तरह की प्रतिभा है उसे देखते हुए उन पर नजर रखी जानी चाहिए। वह ऐसे खिलाड़ी हैं जिनके बारे में भविष्य में काफ़ी बातें होने वाली हैं। दोस्तों, Abhinav Manohar कर्नाटक के बल्लेबाज और फिनिशर के रूप में उन्होंने शानदार पहचान बनाई है। सत्ताईस साल के इस क्रिकेटर को गुजरात ने ऑक्शन में दो दशमलव छह करोड़ रुपए में अपने साथ लिया था। ipl 2022 से पहले उन्होंने केवल चार ही टी ट्वेंटी मुकाबले खेले, लेकिन इनके जरिए उन्होंने अपनी प्रतिभा की झलक भी दिखा दी है। उन्होंने सैयद मुश्ताक अली ट्रॉफी 2021 में सौराष्ट्र के खिलाफ डेब्यू करते हुए उनचास गेंदों में नाबाद सत्तर रनों की पारी खेली थी। उन्होंने यह पारी ऐसे में खेली थी कि जब कर्नाटक ने चौंतीस रन पर तीन विकेट गंवा दिए थे, तब तमिलनाडु के खिलाफ टीम ने बत्तीस रन पर तीन विकेट गंवाए थे। तब उन्होंने सैंतीस गेंदों में छियालीस रन बनाए। यह देखते हुए दबाव में यह खिलाड़ी बिखरता नहीं है। ऐसे में अभिनव टीन एज में आर्थिक संकट से भी गुजरे हैं। एक वक्त व्यक्ति घाटे के चलते उनके पिता को अपनी जूते की दुकान बंद करनी पड़ी थी। इसके बाद उनके पिता ने कुछ और धंधों में भी हाथ आजमाया था, लेकिन घाटे के चलते उन्हें भी बंद करना पड़ा। यही कारण रहा कि जिसके क्रिकेट का अभिनव शौक के तौर पर खेलते और फिर उसे पेस की तरह खेलने लगे। तो दोस्तों, आपकी क्या राय है इस बारे में? क्या आप भी अभिनव को एक बेहतरीन खिलाड़ी मानते हैं? तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तब तक के लिए आपका बहुत बहुत।